बचो यह है आपके लिए बेस्ट ट्रिक फार्मुला। आपने साय हो सकता है इसके पहले पढ़ा हो। यह पर बेस्ट ट्रिक है एलेक्ट्रो स्टाटिक फोर्स के लिए। कैसे है ट्रिक। जैसे दो चार्जेस हूँ, यह दोनों रेस्ट में हूँ for two stationary charges, यह दोनों charges क्या है, रेस्ट में है और इनके बीच एक die electric medium, मतलब insulating medium या तो glass, mica, wood, कुछ भी हो सकता है, जिसका die electric constant के given है, और इसका thickness T है, और यह partially filled है, इस charges के बीच में, इस condition में आप क्या करेंगे, कैसे इनके बीच electrostatic force, मतलब या तो attraction, या तो repulsion, कैसे calculate करेंगे, उसके लिए best trick है, और इसके लिए ही नहीं, कैसा भी electrostatic force हो, अगर आपको calculate करना है, तो यहाँ इस formula का आप use करके solve कर सकते हो, कैसे, r-t plus t under root k, यह 1 by 4 by epsilon naught की value होती है, पता है, 9 into 10 bar 9, charges का amount magnitude है, r-t plus t under root k का whole square, अगर इससे आप लोग solve कर सकते हो, बहुत ही आसारी तरीके से, ठीक है न, बहुत ही आसारी तरीके से solve कर सकते हो, अगर इनकी बीच अगर हम बात करें, air हो, for air, air अगर हो, तो क्या होगा, यहाँ पर यह जो ठीकनेस है, यह t क्या लेंगे, हम approximately 0 लेंगे, approximately, totally यह 0 कर देंगे, अगर air होगा तो, यह 0, यह 0, overall आएगा, f is equal to 1 by 4 pi epsilon naught, k1 q2, q1 q2 by r square, air vacuum के लिए यूज़ करेंगे, अगर dielectric medium fulfilled हो, यहाँ से लेकर यहाँ तक fulfilled हो, completely filled, completely filled, for completely filled, तो यहाँ क्या होगा, इस t के place पर हम क्या रख देंगे, r रख देंगे, या r के place पर क्या रख देंगे, t रख देंगे, there है, तो हमारा क्या मिलेगा, 1 by 4 pi epsilon naught, q1 q2 by, यहाँ t is equal to r हो जाएगा, तो r minus r plus r under root k का whole square, बतलब जो t है, वो r के बराबर हो जाएगा, अगर यहाँ से यहाँ तक complete filled हो, तो r बराबर t हो जाएगा, cancel हो जाएगा, इसका square करेंगे k, तो 4, आएगा, 1 by 4 pi epsilon naught, यहाँ k यह वाला इधर आजाएगा, q1 q2 by r square, यह बच्चों important trick है, j, j, और neat के लिए बच्चों, इसको आप लोग याद रखेगा, simple सा trick है, बहुत ही बढ़िया, f is equal to 1 by 4 pi epsilon naught, q1 q2 by r minus t, plus t under root के का whole square, पढ़िये, all the best.